नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 18 दिसंबर शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। नागौर में एक्सीडेंट के 9 साल पुराने मामले में पीड़ित और उसके परिवार को डेढ़ करोड़ रुपए का क्लेम मिलेगा। ये फैसला शुक्रवार को मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण डीडवाना ने सुनाया है। ट्रिब्यूनल ने मोटर दुर्घटना दावा प्रकरण में एचडीएफसी इंश्योरेंस कंपनी को एक करोड़ पचपन लाख इक्यासी हजार दो सौ उन्यासी रुपये का मुआवजा देने के आदेश दिए हैं। जीवित व्यक्ति के मामले में संभवतः राजस्थान में इतनी बड़ी राशि का अवार्ड पहली बार दिया गया है। इससे पहले इंश्योरेंस कंपनी ने ये डॉक्यूमेंट नहीं होने की बात कहकर क्लेम देने से मना कर दिया था। नवजोत सिंह सिद्धू से विवाद के बाद कांग्रेस छोड़ने वाले कैप्टन अमरिंदर खुलकर भाजपा के साथ हो गए हैं। शुक्रवार को कैप्टन ने भाजपा के साथ गठबंधन का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि मेरी पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस और बीजेपी मिलकर चुनाव लड़ेंगे। इस बात को पंजाब भाजपा के अध्यक्ष गजेंद्र सिंह शेखावत ने भी कंफर्म किया है। शुक्रवार को कैप्टन और शेखावत के बीच मुलाकात हुई है। राजस्थान में हिमालय की तरफ से आने वाली उत्तरी हवाओं का प्रभाव शुरू हो चुका है। परिणाम स्वरूप पिछले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान में कुछ स्थानों पर 3 से 5 डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई है। शीतलहर के कारण आज सबसे कम न्यूनतम तापमान पूर्वी राजस्थान के फतेहपुर सीकर में 1.6 डिग्री सेल्सियस, जबकि पश्चिमी राजस्थान के चूरू में 0.0 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राज्य के उत्तरी, पूर्वी एवं पश्चिमी भागों में अगले दो दिन के दौरान कहीं-कहीं तीव्र शीतलहर एवं कुछ स्थानों पर शीतलहर चलने की प्रबल संभावना है। राजस्थान लोक सेवा आयोग तिहत्तरवां स्थापना दिवस पूर्ण हर्षोल्लास के साथ 22 दिसंबर को आयोग परिसर में मनाया जाएगा। आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर शिव सिंह राठौड़ ने बताया कि स्थापना दिवस कार्यक्रम का शुभारंभ दोपहर 12 बजे दीप प्रज्वलन के साथ किया जाएगा। उन्होंने बताया कि आयोग की गौरवमयी इतिहास यात्रा एवं नवाचारों पर आधारित एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री वीडियो का भी आयोजन में प्रदर्शन किया जाएगा। राजस्थान में ऊर्जा विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने बताया कि राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम देश के प्रतिष्ठित तकनीकी संस्थान से राज्य में एनर्जी कंजर्वेशन के लिए शोध एवं अनुसंधान करवाएगा। राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम प्रबंध निदेशक डॉक्टर अग्रवाल ने ये जानकारी आज निगम के संचालक मंडल में बैठक में दी। उन्होंने बताया कि अक्षय ऊर्जा निगम सामाजिक दायित्व को निभाते हुए कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत कार्यों को भी विस्तारित करेगा। इसके तहत सीएसआर में उपलब्ध राशि से स्वास्थ्य, शिक्षा व स्पोर्ट्स जैसी गतिविधियों को प्रोत्साहित करने में सहयोग करेगा। राजस्थान के बारां, श्रीगंगानगर और करौली जिलों में जिला परिषद और पंचायत समिति सदस्यों के चुनाव के लिए तीसरे चरण में आज शनिवार को मतदान होगा। चुनाव आयुक्त पीएस मेहरा ने बताया कि मतदान कड़ी सुरक्षा व्यवस्था एवं कोरोना गाइडलाइंस के साथ सुबह साढ़े सात बजे शुरू होगा और शाम को साढ़े पाँच बजे तक चलेगा। उन्होंने सभी मतदाताओं से सुरक्षित, स्वतंत्र, निष्पक्ष, शांतिपूर्ण माहौल में मतदान करने की अपील करते हुए कहा कि वे घर से मास्क लगाकर मतदान के लिए जाएं।
राजस्थान के पाली जिले में अगले वर्ष नवंबर दिसंबर में प्रस्तावित राष्ट्रीय जम्बूरी में लगभग तीस हजार प्रतिभागियों के भाग लेने का अनुमान है। राज्य के मुख्य सचिव निरंजन आर्य ने आज यहां शासन सचिवालय में राष्ट्रीय जम्बूरी आयोजन की तैयारियों एवं स्थान चयन के संबंध में आयोजित वर्चुअल बैठक को संबोधित करते हुए बताया कि राष्ट्रीय स्तर की स्काउट गाइड की जम्बूरी को राजस्थान में आयोजित कराना मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की परिकल्पना है। राष्ट्रीय जम्बूरी का आयोजन माह नवंबर दिसंबर 2022 में किया जाना प्रस्तावित है। राजस्थान के जयपुर जिले में शुक्रवार को तीन ग्राम पंचायतों में प्रशासन गांव के संग अभियान के तहत शिविर लगाए गए। प्रशासन गांव के संग अभियान के तहत ग्राम पंचायतों पर ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज, जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, महिला एवं बाल विकास विभाग, आयुर्वेद एवं सहकारिता विभाग सहित 22 विभागों से संबंधित मामलों का निस्तारण किया जा रहा है। आमजन में भी इन शिविरों को लेकर खासा उत्साह है। राजस्थान लोक सेवा आयोग राज्य एवं अधीनस्थ सेवा संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2018 की उत्तर पुस्तिकाएं अपलोड करेगा। अजमेर मुख्यालय पर आयोग के सचिव हरजी राम अटल ने बताया कि सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत उत्तर पुस्तिकाएं अपलोड की जाएंगी। अपलोड की प्रक्रिया 10 जनवरी 2022 से 30 अप्रैल 2022 तक कराया जाना तय किया गया है। रणथंभौर नेशनल पार्क में शुक्रवार सुबह की पारी में कुल 10 जोनों में से 6 जोनों में टाइगर की साइटिंग हुई। रणथंभौर के जोन नंबर टू में छोटी छतरी इलाके में टूरिस्ट ने बाघिन एरोहेड के दीदार किए। इस दौरान बाघिन करीब 30 मिनट तक उसी क्षेत्र में घूमती रही। इस दौरान बाघिन जिप्सी और कंटेनर्स के बिल्कुल करीब से गुजरी। बाघिन को खुले में इतने पास से देख पर्यटक रोमांचित हो गए। इसके बाद बाघिन जोन नंबर टू से थ्री में जा पहुंची। मकर संक्रांति का पर्व अब नजदीक है। ऐसे में कोटा शहर में पतंगबाजी का दौर भी शुरू होने लगा है। इसे देखते हुए जिला कलेक्टर ने धातु निर्मित मांझे की बिक्री और खरीद पर रोक लगाने के आदेश जारी किए हैं। वहीं शुक्रवार को जिला पुलिस अधीक्षक ने सभी थाना अधिकारियों को इन आदेशों की पालना और निगरानी के निर्देश जारी किए हैं। गौरतलब है कि हर बार मकर संक्रांति पर बड़ी तादाद में धातु से बने मांझे का उपयोग लोग पतंग उड़ाने के लिए करते हैं। भ्रष्टाचार के मामले में सुर्खियों में रही अलवर नगर परिषद में रिश्वत को लेकर एक और खुलासा खुद नई उपसभापति ने किया है। उन्होंने कहा कि पार्षद बनने से पहले उन्हें भी नगर परिषद में काम करने के लिए रिश्वत देनी पड़ी थी। दरअसल पूर्व उपसभापति घनश्याम गुर्जर के सस्पेंड होने के बाद शुक्रवार को उपसभापति देवेंद्र कौर ने कार्यभार संभाला। पदभार संभालने के बाद मीडिया से बातचीत में उन्होंने बताया कि पार्षद बनने से पहले वो खुद भी किसी काम के एवज में पैसा दे चुकी हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।